बड़ी खबर आ री है पहले बड़ी खबर लेते हैं वाक्सिनेशन फ़र पुई की नेताओं से अपील जी है यही सवाल में मकरेंड से पूछ रही थी नेताओं से पुर्दान मंजी ने अपील किये कि नेता टीका लगवाने के लिए लाइन न तोड़े वो सबसे पहले जाकर टीका ना लगवाएं वाक्सिनेशन पर PM की नेताओं से ये अपील और ये नसीहत कि आप ऐसा ना करें फ्रंट टाइन वोकर्स, वारियर्स, पचास ता से जादा उमर के लोग ऐसे तमाम लोग हैं जोने इस टीके की जादा जरूरत है पहले तो नेता ठीका लगवाने के लिए आगे सबसे ना पहले पहुँचे क्योंकि ऐसा हो सकता है कि ऐसे कुछ लोग कोशिश करें तो इसको लेकर प्रदान मंत्री ने सला दी है ये नसीहत दी है कि आक्सिनेशन पर प्रदान मंत्री नेताओं से ये अपील कर रहे है प्रदान मंत्री नेतार सूकदार ऐसे लोग जो ये कोशिश कर सकते हैं कि वो क्यू जंप करें और पहले वैक्सिन लगवाले उसको पहले से ही प्रदान मंत्री ने नसीहत कर दी है ये अपील कर लिए जिसको वाकई जरुरत है जो ज़्यादा एक्सपोश्ड है जिसके पास स्वास सुबधाएं कम है जिसका इंकम लेवल लीचे है जिसकी उम्र जादा है जो फ्रंट लाइन वरकर है वो होंगे या रसूकदार लोग होंगे या वो होंगे जिनकी पहुँच सकता के हलकान में तो ये एक बहुत बड़ा इसू है और जो पीम ने कहा है आने वाले वक्त में ऐसी घटनाई भी उम्मीद है कि ऐसी घटनाई कहीने कहीं से चर्चा सामने आएगी कि लाइन तोड़ी गई है इस्ट्रा वेटिस लिया गया है तो ये एक एक अपने आप में बड़ा इशू है और पश्यम अंगाल में तो ये और भी बड़ा इशू बनने जा रहा है यहां के चुनावी माहूल को देखते हुए सुमेरा ये और लेकिन साथ ही ये तो पीम ने नसीहत करी दी कि रसूकदार नेता वो तमाम लोग जो लाइन जम्ट कर सकते हैं वो ऐसा ना करें हम भी अपील करते हैं कि प्रधान मंत्री की इस बात को सुनिये लेकिन प्रधान मंत्री ने एक और एहम बात किया है प्रधान मंत्री ये भी कहा है कि टीका करण होने के बाद भी आपको साफधानी बरत्ती है टीका लगने के बाद भी साफधानी बरत्ते रहने की जरूरत है यानि मास्क पहने की जरूरत है, हाथ दोने की जरूरत है सोशल डिस्टेंसिंग का पालन करने की जरूरत है क्या का प्रधान मुंच्री ने सुनिये कंट्री का प्राइड के नाम से भी आ सकता है बहुत सी चीज़े हो सकती है ऐसी हर कोशिक को देश के हर नागरिक तक सही जानकारी पहुचा कर हमें नाकाम करना है और एक और बड़ी खबर आपको बता दें कोरणा वाक्सीन की खीमत पर ये बड़ी खबर है कोरणा वाक्सीन की खीमत कितनी होगी इसको लेकर सवाल लगाधार उटते रहे है सीरम इंस्टिट्ट को मिला है सरकार से वाक्सीन का ओडर सरकार ने सीरम इंस्टिट्ट को वाक्सीन का ओडर दे दिया है और कोरोना की वाक्सीन की कीमत होगी 200 रुपए सिरम इंस्टिटूट ओफ इंडिया की तरफ से बता गया है कोरोना वाक्सीन की कीमत पर ये बड़ी ख़बर आपको बता दे सुत्रों के हवालों से ये कहा जा रहा है कि आज शाम तक या कल सुबह तक यहाँ से जो कोरोना वैक्सिन लेके जाने वाले कंटेनर है वो बाहर निकलेंगे और उसकी तैयारिया फिलाल इस इस्टिटिट में शुरू है इसकी तहुत गए कुछ दिनों से यहाँ पे पूने प पूरे देश में किया जाने वाले है तो उसकी तैयारिया फिलाल इस सीरम इस्टिट में शुरू है अब देश की निगाए है कि कब यहाँ से कंटेनर बाहर निकलेंगे और कब इस वैक्सिन का डिस्टुबिशन पूरे देश भर में होगा कैमरा पर सुशान के साथ मैं योगश वोर से टीवी नाइन भारत वर्ष उने